Hello friends, welcome to my channel attractive loops. Friends, आज के इस वीडियो में ब्यूटीफुल सी क्रोशेट जैकेट आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ मैं। आप इसे जैकेट भी कह सकते हैं, कोटी भी लेडीज़ इसको बोलती हैं और bollero jacket भी इसको कहा जाता है। तो लेडीज़ जैकेट और कार्डिगन के श्रग वगैरह के तो काफ़ी सारे डिज़ाइंस आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ मैं। तो मैंने सोचा कि इस बार टीन एज गर्ल्स के लिए कुछ ब्यूटीफुल सा पीस बनाया जाए, तो उसी हिसाब से मैंने इस जैकेट को बनाया है। तो टीन एज का मतलब थर्टीन से लेकर एटीन ईयर्स का, जिसका भी साइज़ थर्टी टू के आसपास है, चेस्ट साइज़ थर्टी टू के आसपास है, वो इसको वेयर कर सकती हैं। तो आप इसको जीन्स के साथ पहनिए, बहुत ही ज़्यादा स्टाइलिश दिखेगी। आप इसको कुर्ती के साथ वेयर कर सकती हैं और और आप अगर चाहें तो इसको साड़ी के ऊपर भी पहन सकती हैं, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगेगा ये। बहुत ही सिंपल पीस है, बनाने में बहुत ही ज़्यादा आसान है। ऊन इसमें बहुत कम लगती है, मुश्किल से सौ या एक सौ दस ग्राम के आसपास इसको बनाने में मेरी ऊन यूज़ हुई है। तो आप इसको अपनी मर्ज़ी के किसी भी कलर में बना सकती हैं। अभी इसको सामने से मैंने इसमें कुछ नहीं लगाया है। आप अगर चाहें तो इसमें एक बटन लगा सकती हैं, एक या दो जाली वाला डिज़ाइन है तो इसमें बटन इजीली आ जाएंगे, या फिर आप इसको कोई किसी खूबसूरत ब्रोच के साथ भी पिन अप कर सकते हैं यहाँ से। और अगर आप चाहें तो टसल वगैरह भी डोरी के साथ में इसमें लगा सकते हैं, ठीक है। तो ये आपकी चॉइस रहेगी। तो पूरी डिटेल में इसको आपको बनाना बताऊंगी मैं। अभी इसका मेजरमेंट दिखाती हूँ मैं आपको। ये देखिए, इसका चेस्ट साइज़ सिक्सटीन है, यानी थर्टी टू। तो थर्टी से लेकर थर्टी फोर चेस्ट साइज़ जिनका भी है वो लेडीज़ या गर्ल्स इसको इजीली पहन सकती हैं। इसके बाद में इसकी लेंथ दिखाती हूँ मैं आपको। इसकी लेंथ भी अच्छी है, फिफ्टीन इंच लेंथ है इसकी, जो कि एक टॉप के हिसाब से बेस्ट रहती है। और आर्म होल आप इसका देख सकते हैं कितना ज़्यादा परफेक्ट बना है, कितनी ब्यूटीफुल शेप आई है इसकी। इसका भी साइज़ दिखाती हूँ मैं, सिक्स इंच इसका आर्म होल है। इसका शोल्डर भी दिखाती हूँ मैं आपको एक बार। ये देखिए, थर्टीन इंच इसका शोल्डर है, ठीक है। तो ये हो गया इसका मेजरमेंट। मैं इसको आपको पहनकर भी दिखा देती, लेकिन मेरे लिए थोड़ा सा साइज़ कम है इसका, आगे से खुल रहा था इसलिए मैंने इसको पहनकर नहीं दिखाया है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये जैकेट पसंद आई है और आपको लगा है कि ये डिज़ाइन कुछ यूनिक है तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि बाद में आप लोग भूल जाते हैं। मेरी हमेशा कोशिश रहती है कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा नए और खूबसूरत डिज़ाइंस आपके लिए लेकर आऊँ। तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ में आने वाले घंटे के निशान पर ऑल नोटिफिकेशन भी क्लिक कर लीजिएगा, उससे मेरी आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन भी आपको मिलती रहेंगी।
तो इसको बनाने के लिए ये तीन पीस हमें बनाने हैं, जिसमें से एक मेन पीस हमारा ये है और ये बैक साइड के लिए है, और उसके अलावा दो पीस हमें बनाने हैं ये वाले, ये राउंड शेप में हमने बनाए हैं इस तरीके से, दोनों तरफ ये दोनों पीस जॉइंट होंगे।
ये देखिए इस तरीके से, ठीक है। तो इन तीनों पीसों को मिलाकर ये bollero jacket बनेगी। इस पीस की जो चौड़ाई है ये फोर एंड हाफ इंच है और इन तीनों पीसों की जो लेंथ है वो इलेवन इंच है, ठीक है। तो ये तीन पीस बनाने हैं हमें। बनाने किस तरीके से हैं पूरा तरीका आपके साथ शेयर करूंगी मैं। बहुत ही ज़्यादा सिंपल है इसको बनाना। Single crochet, half double crochet और डबल क्रोशिया स्टिचेस इसमें यूज़ किए गए हैं। सभी को ज़्यादातर आते हैं। अगर आप बिल्कुल बिगिनर हैं, आपको ये स्टिचेस बनाने नहीं आते हैं, तो इन तीनों स्टिचेस के लिए एक अलग से वीडियो बना चुकी हूँ मैं पहले। उस वीडियो को इस वीडियो के आखिर में लगा दूंगी मैं, तो उसको देखकर आप single crochet, half double crochet और डबल क्रोशिया तीनों स्टिचेस परफेक्टली सीख सकते हैं, ठीक है। तो अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहे तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। वीडियो को ध्यान से देखिएगा, बिल्कुल भी स्किप नहीं कीजिएगा। तो आइए फिर उनको बनाना स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए फोर प्लाई की वूल ली हुई है मैंने यहाँ पर और इसके साथ में two point five M M crochet hook लिया हुआ है। सबसे पहले चेन बनाएंगे हम, एक स्लिप नॉट लगा लेंगे। इसके बाद में एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, उन्नीस, बीस, बीस चेन बनाई है मैंने यहाँ पर। बीस चेन बनाने के बाद में इसके ऊपर दो चेन एक्स्ट्रा ऐड करूंगी मैं, एक, दो, दो चेन बनाई है। अब ये बीसवीं और ये जो दो चेन एक्स्ट्रा बनाई है, ये तीन चेन हम स्किप कर देंगे और ये तीन चेन एक डबल क्रोशिया की तरह वर्क करेगी। ये देखिए एक, दो, तीन, तीन चेन छोड़कर चौथी चेन में क्रोशिया डालेंगे, ऊन को आगे लाएंगे। अब ऊन लेकर पहले दो लूप्स में से निकालेंगे, फिर दो लूप्स में से निकालेंगे। अब ये देखिए ये तीन चेन और एक ही डबल क्रोशिया, ये दो डबल क्रोशिया की तरह काउंट होंगे। अब इसके बाद में यार्न ओवर करेंगे, नेक्स्ट चेन में एक डबल क्रोशिया बनाएंगे, यार्न ओवर करेंगे, नेक्स्ट चेन में एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो ये चार स्टिच हो गए यहाँ पर, पाँच, छः, सात, आठ। तो ये आठ स्टिच बनाए हैं हमने डबल क्रोशिया स्टिच। इसके बाद में यार्न ओवर करेंगे, नेक्स्ट चेन में हम हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे। इसके लिए चेन में क्रोशिया डालेंगे, ऊन को आगे लाएंगे, तीन लूप्स हैं क्रोशिया में, तीनों में से ऊन लेकर निकाल देंगे। तो ये एक हाफ डबल क्रोशिया स्टिच कहलाता है।
अब इसके बाद में यार्न ओवर करेंगे, नेक्स्ट चेन में एक हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे, नेक्स्ट चेन में एक हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे। ये तीन स्टिच हो गए, चार और बनाऊंगी मैं, ये चार हो गए, पाँच, छ, सात। तो आठ डबल क्रोशिया के बाद में सात हाफ डबल क्रोशिया स्टिच बनाए हैं। अब इसके आगे हमारे पास पांच चेन बाकी हैं। पांच चेन के ऊपर हम ये देखिए नेक्स्ट चेन में क्रोशिया डालेंगे, ऊन को आगे लाएंगे, दो लूप्स क्रोशिया में दोनों में से ऊन लेकर क्रोशिया निकाल देंगे, तो ये सिंगल क्रोशिया स्टिच कहलाता है। नेक्स्ट चेन में भी एक सिंगल क्रोशिया बनाएंगे, नेक्स्ट चेन में सिंगल क्रोशिया, तीन हो गए, चार, और ये लास्ट चेन है हमारी पाँच। तो ये हमने टोटल बीस स्टिच यहाँ पर कंप्लीट किए हैं, आठ डबल क्रोशिया, सात हाफ डबल क्रोशिया और पाँच सिंगल क्रोशिया स्टिच। ये फर्स्ट रो हमारा कंप्लीट हो गया है। अब इसके बाद में एक चेन बनाएंगे और इस पीस को टर्न करेंगे। अब जो स्टिच हमने नीचे बनाए हैं इसके ऊपर सेम स्टिच हमें रिपीट करने हैं। तो हमारे पास यहाँ पहले पांच सिंगल क्रोशिया हैं, इसके ऊपर हम पांच सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। तो पहली चेन स्किप करेंगे, दूसरी चेन में क्रोशिया डालेंगे और ये हमारे आखिरी वाली सिंगल क्रोशिया स्टिच की चेन है, इसमें हम सेकंड रो का पहला सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। नेक्स्ट चेन में एक सिंगल क्रोशिया, नेक्स्ट चेन में एक सिंगल क्रोशिया, तीन हो गए, चार, पाँच, पाँच सिंगल क्रोशिया के ऊपर पाँच सिंगल क्रोशिया। अब नेक्स्ट सात स्टिच जो है ये हाफ डबल क्रोशिया है, तो इसके ऊपर हम हाफ डबल क्रोशिया ही बनाएंगे। नेक्स्ट चेन में एक half double crochet, next chain में दो हाफ डबल क्रोशिया, सॉरी दूसरा हाफ डबल क्रोशिया, तीसरी चेन में तीसरा, ये चार, पाँच, छ, सात। अब इसके आगे आठ डबल क्रोशिया स्टिच हैं, इसके ऊपर हम आठ डबल क्रोशिया स्टिच बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, और ये एक बनाएंगे तीन चेन की टॉप चेन में आठ। आठ डबल क्रोशिया कंप्लीट हो गए। तो ये दो रो हमारे यहाँ पर कंप्लीट हो जाते हैं। अब ये दो रो हमें बार बार रिपीट करने हैं। तो यहाँ से अपना फर्स्ट रो फिर से स्टार्ट करेंगे हम। इसके लिए तीन चेन बनाएंगे, एक दो तीन, और ये तीन चेन एक डबल क्रोशिया की तरह काउंट होंगी। और ये हमारे पहले वाले डबल क्रोशिया स्टिच के ऊपर आ गई। अब यार्न ओवर करेंगे और ये दूसरी चेन है हमारी, इसमें क्रोशिया डालेंगे, एक डबल क्रोशिया बनाएंगे, नेक्स्ट चेन में एक डबल क्रोशिया। तो ये तीन चेन को मिलाकर तीन स्टिच हो गए। चार पाँच छ सात आठ, आठ डबल क्रोशिया के बाद में देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, इसके बाद में सात हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक दो तीन चार पाँच छ सात, सात हाफ डबल क्रोशिया के बाद में पांच सिंगल सिंगल क्रोशिया, एक दो तीन चार और ये पाँच। तो हमने फर्स्ट रो की तरह यहाँ पर फिर से आठ डबल क्रोशिया, सात हाफ डबल क्रोशिया और पांच सिंगल क्रोशिया बनाए हैं। अब इसकी जगह फोर्थ रो पर हम अपना सेकंड रो रिपीट करेंगे। तो इसी तरीके से इस पीस को बनाते हुए ट्वेंटी फोर रो कंप्लीट करेंगे पहले हम, और इस तरीके से चलेगा ये। ये देखिए इस तरीके से इसको रिपीट करते हुए ट्वेंटी फोर रो कंप्लीट कर लेंगे हम। और, और ट्वेंटी फोर रो हमारे यहाँ तक देखिए ये हमारा आखिरी रो है जिसमें हमने ये छोटे बड़े स्टिचेस बनाए हुए हैं, आठ डबल क्रोशिया, सात हाफ डबल क्रोशिया और उसके बाद में पांच सिंगल क्रोशिया। इसके बाद में जो पच्चीसवां रो होगा हमारा उसमें हमने सारे डबल क्रोशिया स्टिच ही बनाने हैं, एक एक चेन के ऊपर एक एक डबल क्रोशिया। तो पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस, तीस, तीस रो कंप्लीट करेंगे हम चौबीस रो पैटर्न के अकॉर्डिंग। उसके बाद में छः रो में हम सिर्फ डबल क्रोशिया स्टिच ही बनाएंगे, बीस पीस डबल क्रोशिया हर एक रो में। तो इस तरीके से दो पीस कंप्लीट कर लेंगे हम।
दो पीस कंप्लीट करने के बाद में एक पीस मैंने ये बनाया हुआ है, ये बैक साइड के लिए है और इसमें मैंने सेवेंटी फाइव चेन्स बनाई थी। सेवेंटी फाइव चेन बनाने के बाद में उसमें टू चेन एक्स्ट्रा ऐड करके पहली लाइन में सेवेंटी फाइव डबल क्रोशिया बनाए हैं, दूसरी लाइन में भी सेवेंटी फाइव डबल क्रोशिया बनाए हैं। तो इस तरीके से एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ आठ रो कंप्लीट किए हैं मैंने। आठ रो कंप्लीट करने के बाद में इस ऊन को एक चेन बनाकर मैं यहाँ से कट कर दूंगी। कट करने के बाद में इस ऊन को फिर से जॉइंट करेंगे हम। ये देखिए, पहली चेन छोड़ेंगे, दूसरी, उसके बाद में तीसरी, चौथी चेन में क्रोशिया डालेंगे। चौथी चेन में क्रोशिया डालकर लूप को आगे लेकर आएंगे और एक चेन बनाएंगे। एक चेन बनाने के बाद में नेक्स्ट चेन में एक सिंगल क्रोशिया स्टिच बनाएंगे। इसके बाद में यार्न ओवर करेंगे। नेक्स्ट चेन में एक हाफ डबल क्रोशिया स्टिच बनाएंगे। इसके बाद नेक्स्ट चेन में एक डबल क्रोशिया स्टिच बनाएंगे इस तरीके से। ठीक है, तीन चेन छोड़कर चौथी चेन में ऊन जॉइंट की है, पांचवी चेन में सिंगल क्रोशिया, छठी चेन में हाफ डबल क्रोशिया, सातवीं चेन में एक डबल क्रोशिया। अब इसके बाद में इसके आगे हमें डबल क्रोशिया स्टिच ही बनाने हैं। एक एक चेन के ऊपर एक एक डबल क्रोशिया बनाएंगे हम और इसको आखिर तक लेकर जाकर फिर आगे क्या करना है वो मैं दिखाती हूँ आपको। ये देखिए, रो कंप्लीट कर लिया है मैंने। ये देखिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और एक ही तीन चेन की टॉप चेन। तो ये मेरे पास अभी सात चेन बाकी है। अभी सात चेन में जैसे हमने दूसरी साइड पर स्टार्टिंग में काम किया था, सेम वही काम हमें यहाँ पर करना है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, पहली चेन में एक डबल क्रोशिया बनाएंगे, दूसरी चेन में एक हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे, तीसरी चेन में सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। उसके बाद नेक्स्ट चेन में स्लिप स्टिच करेंगे। तीन चेन हमारे पास यहाँ पर बाकी रह जाएंगी, जैसे हमने तीन चेन स्टार्टिंग में छोड़ी थी। तो यहाँ पर हम स्लिप स्टिच करेंगे। अब एक चेन बनाएंगे और इस ऊन को फिर से यहाँ से कट कर दूंगी मैं।
तो ये हमारा डिक्रीज वाला यानी मुड्डे घटाने वाला फर्स्ट रो यहाँ पर कंप्लीट हो गया है। इस तरीके से दोनों साइड से इसकी शेप आई है नीचे की तरफ। अब इस पीस को टर्न करेंगे और फिर से उनको ज्वाइन करेंगे डबल क्रोशिया स्टिच के ऊपर। तो, तो ये हमारा सिंगल क्रोशिया है, ये हाफ डबल क्रोशिया है और ये डबल क्रोशिया स्टिच है। इसके ऊपर हम उनको ज्वाइन करेंगे फिर से और यहाँ पर एक दो, दो चेन बनाएंगे। वैसे तो तीन चेन बनती हैं लेकिन तीन चेन हम नहीं बनाएंगे, यहाँ पर सिर्फ दो ही चेन बनाएंगे। एक चेन हम यहाँ पर कम कर देंगे तो उससे एक स्टिच हमारे यहाँ पर कम हो जाएगा, क्योंकि इस रो में भी हमें दोनों साइड पर एक एक स्टिच कम करना है। नेक्स्ट चेन में ऊन को आगे लाएंगे, अब ऊन लेकर दो लूप्स में से निकालेंगे। तो ये हमारे पास अब देख सकते हैं दोनों की हाइट बराबर है। उसके बाद दो लूप्स क्रोशिया में है तो ये दो इनकम्प्लीट डबल क्रोशिया काउंट होंगे। दोनों को हम एक साथ मिला देंगे तो ये दो स्टिच एक साथ मिल जाएंगे, तो यहाँ पर एक स्टिच हमारा कम हो जाएगा। अब इसके बाद में नेक्स्ट चेन में एक डबल क्रोशिया बनाएंगे, नेक्स्ट चेन में एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। इसके आगे सारी चेन के ऊपर एक एक डबल क्रोशिया बनाते हुए इसको आखिर तक ले जाकर दिखाती हूँ मैं आपको। ये देखिए दसवां रो मेरे यहाँ पर कंप्लीट हो गया है। अब ये दो डबल क्रोशिया स्टिच मेरे पास बाकी हैं, ये दो डबल क्रोशिया हैं, ये एक हाफ डबल क्रोशिया और ये सिंगल क्रोशिया, ठीक है। तो ये दो हाफ दो डबल क्रोशिया हैं, इन दोनों को एक साथ मिलाएंगे हम, जैसे हमने स्टार्टिंग में दो स्टिच एक साथ मिलाए थे। तो इसके लिए यार्न ओवर करेंगे, पहले डबल क्रोशिया के ऊपर ऊन को आगे लाएंगे, ऊन लेकर दो लूप्स में से निकालेंगे। अब यार्न ओवर करेंगे, नेक्स्ट चेन में ऊन को आगे लाएंगे, अब ऊन लेकर दो लूप्स में से निकालेंगे। तो ये दो इनकम्प्लीट डबल क्रोशिया हमारे हुक में आ गए हैं। अब इन दोनों को हम एक साथ कंप्लीट करेंगे तो यहाँ पर भी हमारा एक स्टिच कम हो गया है, दो स्टिच मिलकर एक हो गए हैं ये। इसी तरीके से जो काम हमने इस रो में किया है ना, इसके आगे के रो भी हम इसी तरीके से बनाएंगे। दोनों, हर एक रो में दोनों साइड पर हमें एक एक स्टिच कम करना है। देखिए इसके लिए फिर से दो चेन बनाएंगे, इस पीस को टर्न करेंगे। जैसे इस वाले रो के स्टार्टिंग में हमने दो चेन बनाई थी, ऐसे ही हमने यहाँ पर दो चेन बनाकर स्टार्टिंग की है। अब यार्न ओवर करेंगे, ये दो स्टिच हमने एक जगह मिलाए हैं, ये दो स्टिच हमने एक जगह मिलाए हैं तो इनके ऊपर एक चेन आ गई। ये वाली चेन स्किप करेंगे हम और नेक्स्ट वाली चेन में क्रोशा डालेंगे, ऊन को आगे लाएंगे। अब ऊन लेकर दो लूप्स में से निकालेंगे तो ये दो चेन और ये एक इनकम्प्लीट डबल क्रोशिया, ये दो स्टिच हमारे क्रोशिया में आ गए। दोनों को एक साथ कंप्लीट कर देंगे।
अब नेक्स्ट चेन में एक एक डबल क्रोशिया बनाते हुए इस रो को कंप्लीट करेंगे और आखिर में हम दो स्टिच फिर से एक जगह मिलाएंगे, जैसे हमने अभी इस वाले रो में मिलाए हैं यहाँ पर आखिर में, ठीक है। तो इस तरीके से इसके आगे के रो बनाऊंगी मैं, जहाँ तक मेरा बुढ़ा कंप्लीट हो जाता है घटाना, ठीक है। फिर उसके बाद में मैं आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए, ये पीस मैंने कंप्लीट कर लिया है इस तरीके से। अब इसमें कितने रो बनाए हैं मैंने, ये हमारा फर्स्ट रो था जिसमें हमने दोनों साइड ऊन जोड़कर दोनों तरफ स्मॉल सिंगल, हाफ डबल और डबल क्रोशिया स्टिच बनाए थे, ठीक है। उसके बाद में ये हमारा सिंपल वाला डिक्रीज वाला रो था, सेकंड रो। उसके बाद में ये थर्ड, ये फोर्थ और ये फिफ्थ, ये कुल मिलाकर पांच रो में हमने यहाँ पर स्टिचेस कम किए हैं। उसके बाद में सिंपली एक एक चेन में एक एक डबल क्रोशिया बनाकर ऊपर तक मैंने ये सारे रो कंप्लीट किए हैं। कुल मिलाकर मैं आपको काउंट करके दिखाती हूँ कितने हैं ये, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह, चौदह रो मैंने कंप्लीट किए हैं, ठीक है। पांच डिक्रीज वाले और उसके बाद में बाकी के nine row simple double crochet के साथ में। और ये पीस मेरा बनकर रेडी हो गया है। अब इसका तो ये पीस हमने बनाकर रेडी कर लिया है। अब इसके बाद में हम इसको ये पीस रखेंगे इस तरीके से तीनों, यहाँ पर एक सिलाई लगाएंगे और एक सिलाई हम यहाँ पर लगाएंगे, इसको इस तरीके से मिलाकर कंधी में सिलाई लगाएंगे और फिर उसके बाद में दूसरे पीस को रखेंगे इस तरीके से। ये जो डबल क्रोशिया के रो है ना, ये आपको देख लेना है, जो हमने डबल क्रोशिया के प्लेन रो बनाए हैं ना, ये ऊपर की तरफ रहेंगे और ये जो हमने लगातार छोटे बड़े स्टिचेस बनाए हैं ये नीचे की साइड वाले स्टिच हैं, ठीक है। तो इसका थोड़ा सा ध्यान रखते हुए आपको दोनों पीस इस तरीके से रख लेने हैं। इनको रखने के बाद में दोनों साइड में कमर में सिलाई लगाएंगे और ऊपर दोनों तरफ कंधी में इसकी सिलाई लगा लेंगे हम। तो सिलाई कैसे लगानी है वो दिखाती हूँ मैं अभी आपको। तो ये देखिए, कंधी से कंधी मिलाई हुई है मैंने इस तरीके से, ऊपर का हिस्सा है ये। इसमें इस साइड में तीन, इस साइड में तीन चेन है, इसमें क्रोशिया डालेंगे और दूसरी साइड में भी तीन चेन ही हैं, ये आप देख सकते हैं। इसकी टॉप चेन में क्रोशिया डालेंगे। इसमें सीधा उल्टा इतना ज़्यादा नहीं है, अभी आप देख सकते हैं दोनों रो, दोनों ही पीस की रो एक तरफ को है, ठीक है। तो इसमें सीधे उल्टे की कोई दिक्कत नहीं है। इसमें ऊन को ज्वाइंट करेंगे हम। मैं क्रोशिया से सिलाई लगा रही हूँ, आप अगर चाहें तो हाथ की सुई से भी इसमें सिलाई लगा सकते हैं। ये ऊन जॉइंट हो गई। अब एक चेन बनाएंगे। अब जो हमारी नेक्स्ट वाला डबल क्रोशिया वाली चेन है इसमें क्रोशिया डालेंगे और दूसरे पीस के डबल क्रोशिया की चेन में क्रोशिया डालेंगे और एक स्लिप स्टिच करेंगे। इसके बाद में नेक्स्ट चेन है, इसमें क्रोशिया डालेंगे, नेक्स्ट चेन में क्रोशिया डालेंगे, स्लिप स्टिच करेंगे। तो इस तरीके से इसकी सिलाई लगा लेनी है हमें।
हमारा ये हमारा आखिरी स्टिच है, इसमें सिलाई लगाएंगे। अब एक चेन बनाएंगे, इसको कट कर देंगे और इसको टाइट कर देंगे। ये सिलाई हमारी कंप्लीट हो चुकी है, आप देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा सफाई के साथ में ये सिलाई लगती है। अब ये जो टेल्स हैं इनको हाइड करेंगे हम। हाइड करने से पहले इस तरीके से एक नॉट लगा लूँगी मैं। अभी जो ये स्टिचिंग की है हमने इसी में हम इसको हाइड कर देंगे। ये हाइड हो गई। अब इसको कट कर देंगे। इसी तरीके से ये वाली टेल भी हम हाइड करेंगे और ये वाली जो हमारे पास टेल है ये भी हमें हाइड करनी है और ये वाली सिलाई लगाएंगे हम सेम तरीके से। यहाँ से ये हमारा डबल क्रोशिया की जो चेन है इसमें हम ऊन जॉइंट करेंगे और ये वाली जो हमारी फर्स्ट वाली चेन है इसमें ऊन जॉइंट करेंगे। यहाँ से मिलाकर स्लिप स्टिच के साथ में इस तरीके से यहाँ से यहाँ तक इस साइड को भी जॉइंट कर लूँगी मैं ऊपर तक, ठीक है। इसमें हमें अंदाजे से काम करना है तो पास पास में टाँके लगाते हुए ये सिलाई लगाएंगे और चारों सिलाई कंप्लीट करने के बाद में ये इतना पीस हमारा बनकर रेडी हो जाएगा। फिर हम इसमें इसका बॉर्डर जो है डिज़ाइन वाला वो डालना स्टार्ट करेंगे, ठीक ठीक है। तो जैकेट हमारी पूरी जुड़ चुकी है, ये आप देख सकते हैं। साइड में सिलाई है, ऊपर कंधे में भी सिलाई है दोनों तरफ, और दूसरी साइड पर भी हमने सिलाई लगा ली है। अब हम इसके बॉर्डर पर काम करेंगे। तो बॉर्डर पर वर्क करने के लिए मैं नेक से स्टार्ट करूंगी, बैक साइड की नेक से नहीं, या फिर यहाँ से स्टार्ट करते हैं, गोलाई से स्टार्ट करते हैं। तो किसी भी ये जो एक एक रो है हमारी डबल क्रोशिया की, किसी भी एक रो के साथ में आपको अपनी ऊन को नए सिरे से ज्वाइंट कर लेना है। ये ऊन जॉइंट हो गई हमारी। इसके बाद में एक दो तीन चेन बनाने के बाद में क्रोशिया के ऊपर ऊन को लेंगे और इसी रो के ऊपर से एक डबल क्रोशिया स्टिच और बनाएंगे। तो ये तीन चेन को मिलाकर दो स्टिच हो गए।
क्लियर है? अब इसके बाद में यार्न ओवर करेंगे। ये हमारी नेक्स्ट रो है, अगली वाली रो। इसमें भी हम एक और एक, दो डबल क्रोशिया स्टिच बनाएंगे। दो डबल क्रोशिया बनाने के बाद में एक, दो, तीन, तीन चेन बनाएंगे। और अभी जो ये डबल क्रोशिया हमने बनाया है इसकी चेन में क्रोशिया डालेंगे इसमें, और जो डबल क्रोशिया स्टिच है इसमें क्रोशिया डालेंगे, एक तार इसका ले लेंगे और इन दोनों तारों में से ऊन लेकर निकालेंगे और जो लूप क्रोशिया में है इसमें से भी निकाल देंगे। इसके बाद में यार्न ओवर करेंगे और दो डबल क्रोशिया और हम इसी रो के ऊपर बनाएंगे इस तरीके से। इस तरह से ये पैटर्न बनेगा, दो डबल क्रोशे और फिर उसके बाद में एक ही इसके ऊपर लूप बनाया है हमने, उसके बाद में दो डबल क्रोशिया स्टिच और बनाए हैं, ठीक है। ये जो हमने स्टार्टिंग में दो डबल क्रोशिया बनाए हैं ये हमारा हाफ पैटर्न है, इसको आखिर में कंप्लीट करेंगे हम। अब यार्न ओवर करेंगे, नेक्स्ट रो पर आ जाएंगे। इसके ऊपर पहले हम दो डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक, दो, दो डबल क्रोशिया के बाद में एक, दो, तीन, तीन चेन बनाएंगे और इसी चेन में डबल क्रोशिया की चेन में और डबल क्रोशिया का एक तार लेकर क्रोशिया डालेंगे और एक स्लिप स्टिच कर देंगे, यार्न ओवर करेंगे और दो डबल क्रोशिया स्टिच और बनाएंगे, ठीक है। तो इसी पैटर्न के साथ में इस पूरे रो को कंप्लीट करूंगी मैं। देखिए फ्रंट साइड कंप्लीट कर ली है मैंने, अब हम बैक साइड पर आ गए हैं। तो यहाँ पर हमें चेन्स को स्किप करते हुए काम करना है। एक एक चेन बनी हुई है ये, इसको स्किप करेंगे हम। यहाँ पर ये आखिरी रो के साथ में आखिरी बार का पैटर्न मैंने बनाया हुआ है। अब हम यार्न ओवर करेंगे और एक, दो, दो चेन स्किप करेंगे और तीसरी चेन पर क्रोशिया डालकर इस पैटर्न को बनाएंगे। एक, दो, दो डबल क्रोशिया, उसके बाद में इसके ऊपर लूप बनाएंगे। इसके बाद में दो डबल क्रोशिया और बना लेंगे इसी चेन में। इसके बाद में अभी हम इसके आगे की एक, दो, तीन, तीन चेन स्किप करेंगे। तीन चेन स्किप करके चौथी चेन में क्रोशिया डालेंगे और चौथी चेन में हम ये पैटर्न बनाएंगे। तो जब हम इस चेन पर काम करेंगे ना तो हमें तीन तीन चेन स्किप करते हुए ये काम करना है। यहाँ पर गैप कम करने के लिए, सॉरी यहाँ पर गैप कम करने के लिए मैंने दो चेन ली हैं। इसी तरीके से दूसरी साइड पर काम करेंगे हम, अंदाजे से थोड़ा सा काम करना है हमें, कितनी दूरी पर हमें ये स्टिच बनाने हैं। ऐसे ही हम यहाँ पर जब आ जाएंगे नीचे बैक साइड पर, तब भी हमें हर एक पैटर्न तीन तीन चेन स्किप करते हुए बनाना है। बाकी एक दो चेन अगर कम या ज़्यादा पड़ती हैं तो वो आपको अपने हिसाब से एडजस्ट कर लेनी है, ठीक है। तो ये फर्स्ट रो कंप्लीट करके फिर मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, फर्स्ट रो कंप्लीट कर लिया है मैंने डिज़ाइन का।
ये आखिरी बार पैटर्न बनाया है और ये वो दो डबल क्रोशिया हैं जो हमने स्टार्टिंग में बनाए थे, तीन चेन और एक डबल क्रोशिया। अब हम इसको कंप्लीट करेंगे तो इसी वाले रो पर दो डबल क्रोशिया स्टिच और बनाएंगे हम, एक, दो, इसके बाद में एक, दो, तीन चेन बनाएंगे और इस लूप को कंप्लीट करेंगे। ये हो गया। अब स्टार्टिंग में जो तीन चेन हमने बनाई थी उसकी टॉप चेन में स्लिप स्टिच के साथ हम इसको ज्वाइन कर देंगे। ये तीन चेन है, ये इसकी टॉप चेन है, इसमें इसको ज्वाइन करेंगे। ये हो गया। फर्स्ट रो हमारे यहाँ पर कंप्लीट हो गया है। अब इसके बाद में देखिए जो सेकंड वाला डबल क्रोशिया है हमारा, इसमें हम एक स्लिप स्टिच करेंगे। उसके बाद में एक स्लिप स्टिच करेंगे हम एक पैटर्न से लेकर दूसरे पैटर्न के बीच में। यहाँ पर ये जो हमने स्टार्टिंग में तीन चेन और दो डबल क्रोशिया बनाई थी उसके बीच में यहाँ पर थोड़ा सा गैप है और ये हमारा एक बार का पैटर्न है, ठीक है, यहाँ पर भी गैप है, तो इसमें हम एक स्लिप स्टिच करेंगे यहाँ पर इस गैप में। अब हम यहाँ पर एक, दो, तीन, तीन चेन बनाएंगे। इसके बाद में इसमें एक, दो, तीन, तीन चेन एक्स्ट्रा ऐड करेंगे। तो इसमें तीन चेन एक डबल क्रोशिया का काम करेगी और तीन चेन स्पेस के लिए हमने डाली हैं। अब हम क्रोशिया के ऊपर उनको लेंगे और ये वाला जो चेन स्पेस है पैटर्न के आगे वाला, ये वाला एक इधर है एक इधर है, इसमें हम एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक डबल क्रोशिया के बाद में एक, दो, तीन, तीन चेन बनाएंगे। ये चेन स्पेस के लिए रहेगी। अब यार्न ओवर करेंगे और पैटर्न का जो आगे वाला चेन स्पेस है, चेन स्पेस नहीं है, गैप है ये, इसमें एक डब, एक डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर तीन चेन बनाएंगे और नेक्स्ट वाले गैप में एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। ठीक है, तो इस तरीके से जाली की तरह ये डिज़ाइन बन जाएगा, ये आप देख सकते हैं। ठीक है, इस रो को इसी तरीके से कंप्लीट करूंगी मैं और फिर इसको कंप्लीट करके दिखाती हूँ। तो ये देखिए, ये सेकंड रो कंप्लीट कर लिया है मैंने अपना और यहाँ पर तीन चेन बनाई हुई हैं। तीन चेन को बनाकर इसको हम ज्वाइन करेंगे। स्टार्टिंग में जो हमने तीन चेन बनाई थी ना, उसमें जो थर्ड चेन है हमारी, उसमें क्रोशिया डालकर स्लिप स्टिच के साथ हम इसको ज्वाइन कर देंगे और ये हमारा सेकंड रो कंप्लीट हो गया। अब इसी चेन में से हम अपना थर्ड रो स्टार्ट करेंगे और थर्ड रो में हमें वही काम करना है जो हमने अपने फर्स्ट रो में किया था। ठीक है, वही पैटर्न अब फिर से हम यहाँ रिपीट करेंगे। तो सबसे पहले एक, दो, तीन, तीन चेन बनाएंगे, यार्न ओवर करेंगे और इसी वाली चेन में एक डबल क्रोशिया और बनाएंगे।
तो जैसे हमने यहाँ पर ये स्टार्टिंग में तीन चेन और एक डबल क्रोशिया बनाए थे, ऐसे ही हमने यहाँ पर बना दिए हैं। यार्न ओवर करेंगे और ये वाला जो डबल क्रोशिया बनाया है इसके ऊपर हम अपना सेकंड वाला पैटर्न बनाएंगे, ठीक है। ये हमारा डबल क्रोशिया स्टिच है, इसी के ऊपर एक डबल क्रोशिया, दो डबल क्रोशिया, अब इसके ऊपर लूप बनाएंगे इस तरीके से। अब दो डबल क्रोशिया स्टिच और बनाएंगे, एक और एक, दो। ये हमारा एक डबल क्रोशिया स्टिच के ऊपर पूरा पैटर्न हमने यहाँ पर बना दिया है। यहाँ पर हमने एक एक रो, एक एक रो के ऊपर काम किया था और अब हमें ये जो एक एक डबल क्रोशिया स्टिच बने हुए हैं ना, इनके ऊपर वर्क करना है। तो एक बार पैटर्न बनाया है, इसके बाद में यार्न ओवर करेंगे, नेक्स्ट पैटर्न नेक्स्ट वाले डबल क्रोशिया के ऊपर बनाएंगे, एक डबल क्रोशिया, दो डबल क्रोशिया, इसके बाद में लूप बनाएंगे। लूप बनाने के बाद में दो डबल क्रोशिया स्टिच और हम यहाँ पर बनाएंगे। तो ये हमारा दो बार का पैटर्न हो गया। अब इस पैटर्न को कंप्लीट करेंगे सेम वैसे ही जैसे हमने अपना फर्स्ट वाला पैटर्न कंप्लीट किया था। इसी वाली चेन में जिसमें हमने काम शुरू किया है, इसी में हम दो डबल क्रोशिया और बनाएंगे, उसके ऊपर लूप बनाएंगे और फिर तीन चेन की टॉप चेन में स्लिप स्टिच के साथ इसको ज्वाइन करेंगे। फिर एक स्लिप स्टिच डबल क्रोशिया के ऊपर करेंगे, एक स्लिप स्टिच गैप में करेंगे, ठीक है। तो पैटर्न मैंने आपको याद दिला दिया है। तो सेम पैटर्न फर्स्ट रो वाला थर्ड रो के ऊपर डालेंगे और फोर्थ रो के ऊपर हम अपना सेकंड रो का ये जाल वाला पैटर्न डालेंगे। इसी तरीके से दो दो रो करते हुए इस बॉर्डर की चौड़ाई को कंप्लीट कर लूंगी मैं। कितना बनाया है मैंने ये आगे मैं आपको दिखाती हूँ।
तो ये देखिए बॉर्डर मैंने कंप्लीट कर लिया है और कुल मिलाकर आठ लाइन मैंने इसमें बनाई है और इतना चौड़ा बॉर्डर बना है, ये चार इंच की इसकी चौड़ाई है। आप अगर चाहें तो इससे पतला या इससे चौड़ा भी इसको बना सकते हैं। अगर आप इसे भी ज़्यादा चौड़ा बनाएंगे तो और भी ज़्यादा खूबसूरती लगने वाली है। तो फ्रेंड्स ये थी मेरी आज की वीडियो, कैसी लगी है कमेंट करके ज़रूर मुझे बताइएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आई है तो अपने फ्रेंड्स के साथ में ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर ज़रूर कीजिएगा। और instagram पर अभी तक आपने मुझे फॉलो नहीं किया है तो instagram का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाला हुआ है, वहाँ पर भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं और मैसेज के थ्रू मुझसे बात भी कर सकते हैं, ठीक है। तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो वीडियो को जाने से पहले लाइक ज़रूर करके जाएँ। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में।